pradeep mishra, जिनको हम सीहोर वाले बाबा के भी नाम से जानते हैं, वो आज अचानक वृंदावन पहुंच गए और वृंदावन में जाके जो radha rani का मंदिर है वहां पे शरणागत होते हुए उनका आशीर्वाद लिए, उनका दर्शन किए और फिर निकलने के बाद जितने भी ब्रज के लोग हैं सबसे हाथ जोड़ के माफी मांगी और कहा कि हमसे अगर कोई त्रुटि हुई हो, कुछ गलती हुई हो तो उसको माफ करिएगा। असल में बीते नौ तारीख को सीहोर वाले बाबा प्रदीप मिश्रा, जो कि एक कथावाचक, शिव महापुराण और शिव चर्चा को लेकर काफ़ी अधिक इनकी प्रसिद्धि भी है, खास करके मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में सीहोर वाले बाबा को लोग बहुत अधिक मानते हैं, जानते हैं, पूजते हैं। एक देवता के समान उनकी अपनी एक छवि है। नौ तारीख को वो एक शिव चर्चा कर रहे थे, उसी बीच वो कहते हैं radha rani को लेकर उनका एक बयान आ जाता है। वो कहते हैं कि radha rani बरसाने की रहने वाली नहीं थी। इसके आगे वो कहते हैं कि जो radha rani थी वो बरसाने में, उनके पिताजी वकील थे, वो बरसाने में आती जाती थी। और जो भगवान श्री कृष्ण की एक सौ आठ पटरानियाँ और सोलह सौ रानियाँ थी, उनमें भी कहीं उनका कोई स्थान नहीं था। आगे वो कहते हैं कि जो radha rani की शादी हुई थी वो अनय घोष के साथ हुई थी। उनकी सास का नाम जटिला और उनकी ननद का नाम कुटिला था। जिसके बाद इस बयान को तत्काल कह सकते हैं कि वृंदावन में इसको लेकर एक हंगामा मच गया कि आखिर आप ऐसे कैसे कह सकते हैं। जिसके बाद जो premanand ji maharaj हैं, जिनको आज के समय में कह सकते हैं कलयुग में भगवान का दर्जा दिया गया है, और आप लगातार रील के माध्यम से, सोशल मीडिया के माध्यम से premanand ji maharaj का जो कह सकते हैं उनकी प्रसिद्धि है, उनकी ख्याति आप देख सकते हैं। रात में लोग दो बजे से ही लग जाते हैं कि जब, क्योंकि वो जो भी परिक्रमा है पूरे वृंदावन का वो परिक्रमा करते हैं और उनके दर्शन के लिए छोटे-छोटे बच्चे, चार साल पाँच साल के बच्चे भी जिस रास्ते से वो जाते हैं वहाँ पे लेटते हुए उनके कि उनका दर्शन मिल जाए और हम धन्य हो जाए। जिसके बाद premanand ji maharaj बुरी तरीके से pradeep mishra को टारगेट करते हैं और कहते हैं कि आप ऐसे कैसे कह सकती हैं, radha rani हमारी पूज्य हैं और आप radha rani के बारे में ऐसे कैसे कह सकते हैं। बीते दिनों radha rani को लेकर दिए गए बयान की वजह से pradeep mishra महापंचायत भी वृंदावन में बुलाई गई थी और जितने भी अखाड़े हैं, साधु संत महात्मा है वृंदावन के, सभी पहुंचे हुए थे और उनका एक ही सुर में यही कहना था कि pradeep mishra वृंदावन नहीं आएंगे, अगर आएंगे तो उनका कड़ा विरोध किया जाएगा। लगातार ये खबरें बीस कह सकते हैं बीस दिन करीब करीब हो गया और लगातार ये खबरें जो हैं pradeep mishra से जुड़ी हुई रोज सोशल मीडिया के माध्यम से सामने आती थी, क्योंकि premanand ji maharaj रोज जब भी अपना कथा जो भी उन कह सकते हैं कि भक्तों को संबोधित करते थे तो एक न एक बार इनका दिन भर में जिक्र कर ही देते थे। इसी बीच जब देखे pradeep mishra सीहोर वाले बाबा की अब विवाद बहुत अधिक बढ़ गया है, महापंचायत भी बुला ली गई है, तो आज जाके वो शरणागत होते हुए माफ़ी मांगे हैं और ब्रज के लोगों से कहें कि अगर हमसे कोई त्रुटि हुई होगी तो उसको माफ़ करिएगा। फिलहाल जो विवाद था वो थम गया है।
और pradeep mishra सीहोर वाले बाबा आज जाके दर्शन पूजन भी किए और कहीं कहीं खबर तो ये भी है कि उनके साथ वहाँ पे अभद्रता हुई, लेकिन पुलिस का बयान आया है कि उनके साथ कोई अभद्रता नहीं हुई, चूँकि भीड़ प्रतिदिन काफ़ी अधिक रहती है और pradeep mishra का कोई पहले से ऐसा कोई हम लोग के पास सूचना नहीं था कि वो आने वाले हैं और कोई वीआईपी दर्शन नहीं, वो साधारण जैसे सभी लोग करते हैं वैसे जाके उन्होंने दर्शन किया है, तो उनके साथ कोई धक्का मुक्की नहीं हुई है। ये बातें जो हैं अफवाह है। फिलहाल pradeep mishra और premanand ji maharaj और radha rani को लेकर दिए गए बयान की जो चर्चा थी, हो सकता है कि अब थम जाए और थमनी भी चाहिए, क्योंकि pradeep mishra से जो भी गलती हुई उन्होंने जाके आज माफ़ी मांग लिया है। फिलहाल ये विवाद अब हो सकता है कि थम जाए और थमना भी चाहिए, क्योंकि उनकी गलती थी, उनको उस गलती को उन्होंने स्वीकार किया है।